नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है भारत के सबसे बड़े न्यूज़ चैनल STF news के ऊपर। दोस्तों, झारखंड चुनाव के अंदर दिसंबर 2019 के अंदर होने वाले चुनाव के अंदर भारतीय जनता पार्टी वो बुरी तरीके से वो हार रही है। जी दोस्तों, झारखंड विधानसभा चुनाव 2019 के दिसंबर में होने यानी अगले महीने में, और सभी ओपिनियन पोल्स के अंदर भारतीय जनता पार्टी जन विरोधी नीतियों के कारण बुरी तरीके से वो हार रही है। इस बार के चुनाव के अंदर 2014 की अगर बात करते हैं तो झारखंड मुक्ति मोर्चा ने 19 सीटों के ऊपर वो जीत हासिल की थी, परंतु इस बार झारखंड मुक्ति मोर्चा है वो जनता के बीच अपनी है वो पकड़ मजबूत की है और 25 सीटों के ऊपर वो जीत दर्ज करती हुई दिखाई दे रही है और एक बड़ी पार्टी के रूप में वो उभर रही है। वहीं पर अगर भारतीय जनता पार्टी की बात करते हैं तो 2014 के अंदर 37 सीटों के ऊपर भारतीय जनता पार्टी ने जीत दर्ज की थी और उस वक्त भारतीय जनता पार्टी की और मोदी लहर है वो बहुत ज़्यादा थी, इस कारण इन्होंने इतनी सीटें जीती। परंतु अगर 2019 की बात करते हैं तो भारतीय जनता पार्टी 15 सीटों के ऊपर है वो सिमटती हुई दिखाई दे रही है और इसका मुख्य कारण है जन विरोधी नीतियों का। जी दोस्तों, और अगर बात करते हैं कांग्रेस की तो कांग्रेस ने 2014 के अंदर वो 6 सीटें जीती थी और इतनी कम सीटें वो मोदी लहर के कारण और नेतृत्व वो मजबूत ना होने के कारण वो आई थी। परंतु 2019 की बात करते हैं तो कांग्रेस पार्टी एक बहुत बड़ी पार्टी बनकर उभर रही है, सबसे बड़ी पार्टी के रूप में 30 सीटें वो जीतती हुई दिखाई दे रही है कांग्रेस पार्टी। जी दोस्तों, झारखंड के अंदर कांग्रेस पार्टी वो एक बहुत बड़ी पार्टी के रूप में उभर रही है और इसका मुख्य कारण है कांग्रेस पार्टी का है वो गांव-गांव गली मोहल्लों के अंदर वो पकड़ मजबूत होना। वहीं पर बात अगर करते हैं झारखंड विकास मोर्चा की तो झारखंड विकास मोर्चा ने 2014 के अंदर 8 सीटें वो जीती थी, परंतु इनकी ये सीटें कामयाब नहीं हो पाई थी क्योंकि इनके 6 विधायक भाजपा में शामिल हो गए थे और इसी वजह से 2019 के अंदर ये सिर्फ 4 सीटों के ऊपर है वो जीत दर्ज करते हुए दिखाई दे रहे हैं। वहीं पर आरजेडी जिनका कांग्रेस के साथ है वो गठबंधन है, 5 सीटों के ऊपर है वो जीत दर्ज करती हुई दिखाई दे रही है और अन्य के ऊपर है वो 2 कैंडिडेट है वो जीतते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो इस प्रकार से दोस्तों हमारे opinion poll के अंदर है वो निकल कर आ रहा है कि भारतीय जनता पार्टी 15 सीटों पर और जेएमएम 25, कांग्रेस 30 और आरजेडी वो 5 सीटें जीत रही है।